हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। और आज हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारा इसी के अंदर network जो स्टडी हम कर रहे हैं, ये हमारा चैप्टर थर्ड है, आज का लेक्चर थर्ड है इसके अंदर। और आज हम स्टार्ट कर रहे हैं इसके अंदर two port network. Two port network का ही पार्ट है ये सारा, A B C D parameter, Z parameter, Y parameter, H parameter. ये जो चारों के चारों हैं ये हमारे किसके अंदर आता है, two port network के अंदर। फिर हम नेक्स्ट टॉपिक हम इसके बाद में लेंगे network theorem, जिसके अंदर सुपरपोजिशन, थेवेनिन, नॉर्टन वगैरह ये थ्योरम वगैरह हम करेंगे। उसके बाद फिर हम लाप्लास ट्रांसफॉर्म और ट्रांजिएंट रेस्पॉन्स एक ही साथ करेंगे, क्योंकि ट्रांजिएंट रेस्पॉन्स के जो क्वेश्चन है वो लाप्लास ट्रांसफॉर्म की हेल्प से बहुत ईजिली होते हैं। फिर हम लास्ट में ये देखेंगे network फंक्शन, network सिंथेसिस और थ्री फेज network. इसके अलावा भी इसमें टॉपिक है, जैसे रेजोनेंस का टॉपिक होता है, क्वालिटी फैक्टर क्या होता है क्या नहीं होता है, क्यू फैक्टर क्या होता है, R L C series circuit, R L C parallel circuit. तो वो हम अभी हाल फिलहाल के लिए छोड़ रहे हैं, वो हम लास्ट में एक बार कवर करेंगे, क्योंकि उसको क्या है आपके डायरेक्टली syllabus में नहीं दिया हुआ है। और इसी के साथ हम जब नेक्स्ट लेक्चर करेंगे तो उसमें हम क्वेश्चन भी देखेंगे, क्योंकि तब तक हम लगभग थर्टी फोर्टी परसेंट पार्ट कवर कर चुके होंगे network का। तो network से क्या क्वेश्चन आए हैं वो भी हम देख लेंगे। तो मेरा नाम धर्मेंद्र और आज हम अभी स्टार्ट करते हैं हमारा टॉपिक। ओके, तो आज के टॉपिक में हम क्या क्या पढ़ेंगे, यानी कंटेंट क्या हमारे टॉपिक में basic two port network, यानी two port क्यों बोलते हैं उसको, है ना। इसमें हम सिमेट्रिसिटी जो हमारा सारे जितने भी हम क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे two port network, उनमें सिमेट्रिसिटी क्या होती है, रेसिप्रोसिटी क्या होती है, उनके कैस्केडेड कनेक्शन कैसे होते हैं, पाई टी network क्या होता है, पाई network क्या होता है, लेटिस network क्या होता है, क्योंकि इनसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो ये आज का हमारा इंट्रोडक्शन हो गया इसका टॉपिक का। तो अब हम स्टार्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करें भाई two port network क्या होता है। ये आपके सामने दो डायग्राम हमने बना रखे हैं, दो डायग्राम। इसको हमने क्या बोल दिया, सिंगल पोर्ट, यानी इसके अंदर हमारा ओनली क्या है, इनपुट पोर्ट, इसके अंदर कोई भी आउटपुट पोर्ट नहीं है, तो हमने इसको क्या नाम बोल दिया, इनपुट सिंगल पोर्ट। इसके अंदर two port यानी इनपुट पोर्ट भी है और आउटपुट पोर्ट भी है। तो पोर्ट क्या होता है, पोर्ट की डेफिनेशन क्या होती है, ए पेयर ऑफ टर्मिनल। किसको, pair of terminal at which signal may enter और लीव फ्रॉम द network, उसको क्या हम नाम देते हैं, पोर्ट बोलते हैं। क्या नाम बोलते हैं उसको, पोर्ट बोलते हैं। इसी तरह से सिंगल पोर्ट हमने देख लिया, having only one pair of terminal, और two port में टू पेयर ऑफ टर्मिनल, है ना, इनपुट पोर्ट और आउटपुट पोर्ट। तो यहाँ पे ये करंट की डायरेक्शन है वो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि जब हम एबीसीडी पैरामीटर जो कि आपके syllabus में है या उनको हम ट्रांसमिशन ट्रांसफर ट्रांसमिशन पैरामीटर भी बोल देते हैं, तो जब हम वो पढ़ेंगे तब वहाँ पे करंट की डायरेक्शन ट्रांसमिशन में आपने पावर सिस्टम में पढ़ा होगा, तो पावर सिस्टम में ये हमारा इनपुट का voltage, source voltage, source current, और आउटपुट के अंदर होता है हमारा आउटपुट वोल्टेज और आउटपुट करंट आई आर और वी आर. तो वहाँ करंट की डायरेक्शन क्या इस तरफ होती है, लेकिन हम जिस two port एनालिसिस में जो करंट की डायरेक्शन है वो कंसिडर क्या करते हैं, इनकमिंग, यानी जो भी पोर्ट है network है उसके अंदर करंट जा रही है, जैसे ये जा रही है इधर ये जा रही है, और इनके अक्रॉस हमारा वोल्टेज। तो ये हमारा हो गया कि बेसिकली नाम जो हमने दिया two port network वो क्यों दिया है, क्योंकि हम इसमें किस पे बात करेंगे सारी दो पोर्ट पे, input port as well as output port. तो अब हम बात करते हैं कि भाई हमारा इसका क्लासिफिकेशन ऑफ पैरामीटर, कि भाई किस क्लासिफिकेशन पे इनके कितने तरह के क्लासिफिकेशन है, वो वर्गीकरण हम two port को कितने पार्ट में करते हैं ये हम देख लेते हैं। एक जो हमारे एग्जाम में भी दे रखा है syllabus में जेड पैरामीटर, उसका दूसरा नाम है open circuit parameter. Open circuit का अपने पावर सिस्टम में ओपन circuit जहाँ भी वर्ड आता है उसका मतलब क्या होता है कि उस जगह पे करंट को क्या कर देते हैं, जीरो। तो यहाँ पे हम जब इस पैरामीटर फाइंड करेंगे तो वहाँ पे हम ऑलवेज करंट को जीरो करेंगे। कभी हम इनपुट की करंट जीरो करेंगे यानी आई वन को जीरो करेंगे, कभी हम आई टू को जीरो करेंगे, और उसके रेस्पेक्ट में वोल्टेज और हमारा जो भी इम्पीडेंस हो, एडमिटेंस हो, ट्रांसफर फंक्शन हो, ट्रांसफर इम्पीडेंस हो, उसको हम फाइंड आउट करेंगे। दूसरा हम नाम लेते हैं जिसको बोलते हैं वाई पैरामीटर। वाई पैरामीटर का दूसरा नाम होता है short circuit parameter. Short circuit का जब भी हमारे दिमाग में नाम आता है, शॉर्ट circuit का मतलब है वोल्टेज को हमने क्या कर दिया उस ब्रांच में जीरो। तो इसमें भी हम या तो इनपुट वोल्टेज को जीरो करेंगे या आउटपुट वोल्टेज को जीरो करेंगे, और उनको जीरो करने से हमारे करस्पॉन्डिंग करंट का जो रिलेशन हमें फाइंड आउट होता है उससे हम वाई पैरामीटर फाइंड आउट करेंगे। इसको बोल दिया हमने एच पैरामीटर। एच पैरामीटर का मतलब क्या हो गया, हाइब्रिड। हाइब्रिड का मतलब इसके अंदर करंट भी जीरो हो सकती है और वोल्टेज भी जीरो हो सकता है दोनों। तो वो हम देखेंगे कैसा network होगा उस हिसाब से। इनवर्स हाइब्रिड पैरामीटर को नाम दे दिया हमने जी पैरामीटर। तो सिर्फ और सिर्फ आपके ये नाम ही काम का है, बाकी इससे विशेष क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से, न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ हमारे इतनी काम की नहीं है। उसके बाद आता है हमारा ABCD parameter. ABCD parameter very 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 important, क्योंकि ये पैरामीटर केवल आपके network में ही काम में नहीं आएगा, ये आपके पावर सिस्टम में भी काम में आता है। तो इसको हमने यहाँ पे नाम भी क्या दिया, ट्रांसमिशन लाइन पैरामीटर। तो आप ट्रांसमिशन में मैंने आपको बताया था अभी भाई ये सोर्स वोल्टेज, ये हमारे सोर्स करंट आई एस, ये किसी network में जाओ रिसीविंग पे रिसीविंग करंट और रिसीविंग वोल्टेज, यहाँ बस करंट की डायरेक्शन चेंज होती है, इसलिए उसको नाम हमने क्या दिया, ट्रांसमिशन लाइन पैरामीटर। जब ये बड़ी एबीसीडी से इसको नाम दे दिया हमने छोटी एबीसीडी, उसका इनवर्स ट्रांसमिशन लाइन पैरामीटर जो कि कहीं नहीं पूछा जाता है। तो ये हमारे एग्जाम में चार जेड वाई एच और एबीसीडी पैरामीटर हमारे एग्जाम में पूछे गए हैं और इनके ऊपर क्वेश्चन आते भी हैं। और क्वेश्चन क्या आते हैं हम ये भी डिस्कशन करेंगे। बहुत ही basic क्वेश्चन आते हैं जिन्हें आप देखते ही आप सोल्व कर सकते हो, एक मिनट का भी टाइम नहीं लगे आपको, ठीक है। तो हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हमारा जेड पैरामीटर, है ना। क्या स्टार्ट करते हैं, जेड पैरामीटर। जेड पैरामीटर में ये तो basic डायग्राम हम सबका है, हमारा एक जैसा ही है। तो जेड पैरामीटर में ये हमने क्या रख रखा भाई, वी वन वी टू ये मैं लिख देता हूँ वापस यहाँ पे वी वन वी टू और जेड की ये मैंने टेबल बना दी भाई Z one one Z one two Z two one और जेड टू टू। ये वैसे आप जब जानते हो नहीं जानते हो तो अभी जान जाओगे आप। ये हो गया हमारा आई वन आई टू। ये हमने क्या बना दी, जेड मैट्रिक्स बना दी। तो इसमें जेड वन वन क्या होता है, जेड टू वन टू क्या होता है, जेड टू वन क्या होता है, जेड टू टू क्या होता है। इसको इक्वेशन की फॉर्म में लिखना चाहें तो ये हम लिख सकते हैं। मैट्रिक्स आप सब लोगों ने पढ़ रखी है, Z one one I one plus Z one two I two. इसी तरीके से वी टू को लिख सकते हैं Z two one I one plus Z two two I two. यहाँ से हमने बात करी थी भाई इनका दूसरा नाम क्या है, जेड पैरामीटर को हम क्या बोलते थे, ओपन circuit पैरामीटर बोलते हैं। ओपन circuit के बारे में मैंने बताया था, ओपन circuit का मतलब ही क्या होता है कि करंट की वैल्यू क्या होगी, जीरो। तो सपोज करो अगर इसी इक्वेशन के अंदर मैं आई वी आई टू को अगर सपोज करो फर्स्ट केस ले लूँ मैं, आई टू मेरी क्या है जीरो, आई टू जीरो होगी तो मुझे जेड वन वन क्या मिलेगा, V one upon I one where I two equal to zero. और ये एक मुझे क्या मिल जाएगा, V two upon Z two one बराबर आई वन, आई वन बराबर क्या मिल जाएगा मुझे, सॉरी ये जेड टू वन बराबर ये V V two upon I one, V two upon I one बराबर जेड टू वन। तो यहाँ से मैं क्या मतलब V one upon I one क्या होता है, इम्पीडेंस, ये तो आप जानते ही हो इम्पीडेंस। दोनों हमारे वन वन यानी इनपुट वोल्टेज इनपुट करंट, तो इनको क्या हमने बोल दिया, इनपुट इम्पीडेंस बोल सकते हैं। V two upon I one, ये भी वी अपॉन आई है तो इम्पीडेंस, लेकिन वन के तो है करंट पोर्ट वन की और पोर्ट टू की जो हमारे पास में वोल्टेज, तो इसको हम क्या नाम देते हैं, ट्रांसफर। और जो अगर सेम ही अगर पोर्ट में है तो उसको हम ड्राइविंग पॉइंट भी इम्पीडेंस बोलते हैं, भाई ड्राइविंग पॉइंट इम्पीडेंस। तो आपके सामने कई बार ये आ जाता है भाई ड्राइविंग पॉइंट इम्पीडेंस क्या होता है, ट्रांसफर इम्पीडेंस क्या होता है, ट्रांसफर पॉइंट इम्पीडेंस। तो ड्राइविंग का मतलब है कि सेम ही पोर्ट का वोल्टेज और उसी वोल्टेज की करंट, सेम फॉर एडमिटेंस। और ट्रांसफर का मतलब है कि वोल्टेज किसी और पोर्ट का, करंट किसी और पोर्ट की, तो उसको हम क्या नाम दे देते हैं, ट्रांसफर इम्पीडेंस। तो अगर हम इसकी इसी इक्वेशन के बेसिस पे अगर हम इसका डायग्राम बनाना चाहें यहाँ से, तो यहाँ से क्या बनेगा, ये हमारा वी वन, ये हमारा क्या हो जाएगा जेड वन, करंट फ्लो हो रही है इसके अंदर आई वन, ये हो रही जेड वन वन, ये हमने ले दिया Z one one I one plus Z one two I two. तो इसको हमारा है तो क्या ये वोल्टेज सोर्स प्लस माइनस ये Z one two I two, ये हमारा नेक्स्ट, यहाँ पे भी हमारा एक सोर्स लग जाएगा।
ये हमारा क्या हो जाएगा Z two one I one, ये हमारा जेड टू टू, ये आई टू, और ये हमारे इसका कलर चेंज करके मैं एक बार लाइन बना देता हूँ, आपको पता रहे कि भाई ये सपोज करो ये वाली लाइन है, ये भी पीली लाइन नहीं दिखाई देगी आपको, ये हमारा वी टू समझ लीजिएगा। अभी मैंने वी वन को बचाने के चक्कर में ये लाइन ऐसे खींची है, ठीक है। तो यहाँ से ये इक्वेशन बन जाती है कि नहीं बन जाती, इस इक्वेशन को हम इस तरह का डायग्राम बना देते हैं। तो यहाँ से आपको क्या पता पड़ता है कि भाई ये तो इक्वेशन इसमें अगर मैं इसमें केवीएल लगाऊंगा तो क्या आएगा, minus V one plus Z one one I one plus Z one two ये आई टू, यानी लिखा I two, Z one two I two. तो ये हमारा सोर्स कौन सा वोल्टेज, और ये क्या है करंट से कंट्रोल हो रहा है, तो इसको हम बोल सकते हैं भाई करंट कंट्रोल्ड वोल्टेज सोर्स, है ना, ये हम डिपेंडेंट सोर्स में पढ़ चुके हैं। तो ये हमारी इक्वेशन बनाने के काम में, तो इसमें जो two port network में जितने भी हम न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे वो सारे के सारे किस पे बेस्ड होंगे, केवीएल या केसीएल बेस्ड होंगे, ठीक है। ये हम देख लेते हैं वापस, यही जो चीज़ें आपको बताई है मैंने कि भाई जेड वन वन बराबर V one upon I one where I two equal to zero, ये हमने देख चुके हैं, उसको क्या नाम दे दिया, driving point impedance at port one या इनपुट इम्पीडेंस, वो हम देख चुके हैं। इसी तरीके से भाई जेड टू वन यानी आउटपुट का तो वोल्टेज और इनपुट की current I one equal to zero, तो ये टू अपॉन वन ट्रांसफर तो नाम इससे आ गया, वी अपॉन आई से इम्पीडेंस हो गया, और वन करंट है वन से टू जा रहा है तो इसको नाम हमने फॉरवर्ड इम्पीडेंस भी कह सकते हैं। इसी तरह से रिवर्स इम्पीडेंस वन अपॉन टू, और इसी तरह से हमारा आउटपुट ड्राइविंग इम्पीडेंस, क्योंकि आउटपुट का वोल्टेज और आउटपुट का करंट, तो हमारे पास में ये जेड मैट्रिक्स आ जाती है। इसी तरीके से हम क्या करते हैं, इसी का जेड बराबर होता है वाई इनवर्स या वाई बराबर होता है जेड इनवर्स, है ना। शॉर्ट सर्किट ओपन सर्किट को हम क्या कर सकते हैं, वाई बराबर जेड इनवर्स। ये भी हमारा एग्जैक्ट में होता है कि नहीं होता, हम इसका भी डेरिवेशन इसी में अभी आपको बताएंगे कि भाई ये एग्जैक्ट जो ये है वो सही है या नहीं है। तो इसको हम किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, आई वन आई टू, ये हमारा चारों impedance admittance Y one one, Y one two, Y two one, Y two two, और ये हमारा वी वन वी टू, यानी वहाँ जहाँ वी था उसको आई से रिप्लेस हमने कर दिया। तो वाई वन वन में हमारा क्या, इस केस में हमने क्या देखा, नाम इसको क्या बोलते हैं, शॉर्ट सर्किट एडमिट भी बोलते हैं, शॉर्ट सर्किट, है ना, शॉर्ट सर्किट पैरामीटर। तो इसमें हम क्या करते थे, वोल्टेज को जीरो कर देते। जहाँ करंट ओपन सर्किट के केस में हमने करंट को जीरो किया था, तो यहाँ हमने क्या कर दिया, वोल्टेज को जीरो। इसकी इक्वेशन लिखेंगे तो क्या आ जाएगी, आई वन बराबर, ये लिख ही रखिए तो लिखने की जरूरत नहीं है, तो वाई वन वन बराबर क्या होगा, I one upon V one where V two is equal to zero. तो आई वन और वी वन यानी आई अपॉन वी तो नाम क्या हो गया, पहले तो एडमिटेंस, क्या नाम हो गया इसका, एडमिटेंस हो गया आई अपॉन वी। दूसरा ये सेम वन वोल्ट एक पोर्ट पे करंट है, उसी पोर्ट का वोल्टेज है, तो ये पहले तो क्या हो गया नाम इसका ड्राइविंग पॉइंट हो गया। दूसरा ये एडमिटेंस हो गया एट पोर्ट वन। इसी तरीके से वाई टू वन अगर फाइंड आउट करेंगे तो I two upon V one, तो वी वन से क्या जा रहा है टू, तो इसको भी हमने क्या नाम दे दिया फॉरवर्ड, और दूसरा वन से टू है ट्रांसफर और आई अपॉन वी क्या है एडमिटेंस। इसी तरीके से Y one two Y two two है ना। तो ये नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, बस आपको समझ में आना चाहिए कि याद रखना ही क्यों, समझ लो इसे कि भाई ये रिवर्स क्यों बोला, या इसको फॉरवर्ड क्यों बोला, या ट्रांसफर क्यों बोला, या ड्राइविंग पॉइंट क्यों बोला, या इम्पीडेंस क्यों बोला, या एडमिटेंस क्यों बोला। ये चारों शब्द ही तो हैं, चारों शब्द के मीनिंग पता हो तो चाहे कितनी बार पूछे क्या फर्क पड़े। ये अभी मैंने लिखा जेड बराबर वाई इनवर्स, लेकिन ये होता कैसे ये हम देखेंगे। अब यहाँ पे हम देखें, हमने इसने वाई का डायग्राम, इसका एक डायग्राम बना रखा है वाई के पैरामीटर का। तो इसका I one upon I two ये क्या है, Y one one V one plus Y one two equal to V two equal to Y two one V one plus Y two two V two. तो ये हमारा current I one, I one parallel में है, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पैरेलल में होगा तो Y one one into V one, ये हमारा वोल्टेज इसके अक्रॉस वी वन प्लस इसके अंदर तो हमने लिख ही दिया Y one two into V two. तो ये हमारा एक्चुअली कौन सा सोर्स है, करंट सोर्स, और किससे कंट्रोल है, वोल्टेज कंट्रोल। तो इसको हमने क्या बोल दिया भाई, वोल्टेज कंट्रोल करंट सोर्स है ना, वी सी सी एस। इसी तरह से सेम इक्वेशन हमारी इधर बन जाएगी। अभी ये जो इक्वेशन हम बना रहे हैं हम इनको भी न्यूमेरिकल में भी यूज करेंगे। अब हम बात करते हैं हाइब्रिड पैरामीटर। हाइब्रिड पैरामीटर के अंदर क्या होता है कि जहाँ पे हमारा हाइब्रिड यानी पहले हम वहाँ पे करंट को जीरो कर रहे थे, फिर हम वोल्टेज को जीरो कर रहे थे, और हम दोनों को कंटिन्यूसली जीरो करेंगे, एक एक करके जीरो करेंगे हम। जैसे हमें कुछ डिफरेंट पैरामीटर मिलते हैं तो इसको हमने क्या नाम दे दिया, hybrid parameter. Hybrid parameter means parameter can be impedance, admittance, voltage gain, current gain, ये कैसे निकलते हैं ये हम देखते हैं। तो ये हमारे पास में हाइब्रिड वोल्टेज पैरामीटर का इक्वेशन है। इसको हम इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, वी वन मैट्रिक्स फॉर्म में V one equal to I two. ये याद रखना आपको मैट्रिक्स फॉर्म में ये इक्वेशन बोले आप मत याद रखो, क्योंकि इक्वेशन अपना आप बन जाएगी अगर आपको मैट्रिक्स याद रह जाएगी। H two one H two two, ये हमारा हो गया आई वन, ये हो गया हमारा वी टू, यानी V one I one V two I two, है V one I two I one V two, ठीक है। अब ऑब्वियस सी बात है अगर मुझे H one one find out करना है यहाँ से, तो मेरे पास में वी टू को मुझे क्या करना पड़ेगा, जीरो, यानी आउटपुट में मुझे इधर क्या पड़ेगा, सेकंड पोर्ट की वोल्टेज को क्या करना पड़ेगा, शॉर्ट सर्किट। तो ये क्या हो गया, short circuit. V one upon I one, ये हमारा ए के साइड के पोर्ट है और वी अपॉन आई इम्पीडेंस है, तो पहले तो ये ए के पोर्ट के हैं तो क्या हो गया, ड्राइविंग पॉइंट। दूसरा ये हो गया इम्पीडेंस एट पोर्ट वन, याद रखने की जरूरत नहीं, नहीं।
एच टू वन की बात करें हमारे तो I two upon I one है। I two upon I one क्या होता है, ये हमने एनालॉग पढ़ा था जब पढ़ा था कि भाई आउटपुट वोल्टेज हो रेस्पेक्ट टू इनपुट वोल्टेज या output current with respect to input, उसको क्या बोलते हैं, गेन। क्या बोलते हैं, गेन। दूसरा इसमें भी हमने वोल्टेज को जीरो करा तो शॉर्ट सर्किट, दूसरा वन से टू जा रहा है तो फॉरवर्ड और करंट गेन। ठीक है, इसमें भी आपको याद रखने की जरूरत नहीं, तो ये सिर्फ कुछ भी याद रखने की जरूरत नहीं, याद रखने की जरूरत है सिर्फ ये टेबल, बाकी क्या याद रखना है इनकी सिमेट्रिक की कंडीशन पे एक क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हम देखेंगे, ये आपके समझने के लिए है। इसी तरीके से एच वन टू के अंदर हम क्या कर देंगे, करंट जीरो कर देंगे, तो वहाँ से हमें दो पैरामीटर मिल जाएंगे। इक्वेशन को हम सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले हमारा क्या आता है, वी वन बराबर क्या आता है, I one H one one plus H one two into V two, और दूसरे साइड हमारे क्या आता है, आई टू। तो यहाँ तो हमने जब वोल्टेज है तो सीरीज में लगा दिया, यहाँ हमें करंट है तो यहाँ हमने पैरेलल के अंदर लगा दिया। आई टू बराबर H two two into V two plus H two one into I one. ये डायग्राम भी आपको इक्वेशन याद रहेगी तो ये डायग्राम ऑटोमेटिकली आपको याद रह जाएंगे। अब बात करते हैं जी पैरामीटर और इनवर्स हाइब्रिड पैरामीटर, कोई सेंस है नहीं इनका, है ना। वहाँ पे हमारे यहाँ पे क्या था वी वन, और यहाँ वी वन की जगह क्या हो गया आई टू आई वन, वहाँ था हमारा आई टू, यहाँ क्या हो गया वी टू, और ये हमारा रेस्पेक्टिव चेंज हो गया। तो इक्वेशन में बस चेंज है, बाकी नाम में वो क्या वही कोई फ़ायदा इनका है नहीं। अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे बात करते हैं एबीसीडी पैरामीटर और ट्रांसमिशन पैरामीटर, और ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आदमी क्वेश्चन गलत यहीं से करता है, क्योंकि या तो वो साइन में कंफ्यूज हो जाता है कि साइन क्या लेना है, और साइन में कंफ्यूज नहीं होता है तो फिर वो वैसे ही गलत कर देता है कि भाई ये नॉर्मल साइन मान के। तो एबीसीडी पैरामीटर को या ट्रांसमिशन पैरामीटर में एक्चुअली ये ट्रांसमिशन का साइन नहीं होता, ट्रांसमिशन में आपको मैं पहले बता चुका हूँ, ये आई वन बोले तो सोर्स करंट, ये हमारा सोर्स वोल्टेज, ये हमारा network, ये हमारा रिसीविंग करंट या लोड करंट, और ये हमारा वोल्टेज एट लोड। तो करंट की डायरेक्शन की वजह से इसमें क्या आ जाता है, आई टू हमारी क्या हो जाती है नेगेटिव, यानी आई टू को यहाँ से अगर रिप्लेस करूँ तो मैं किससे करूँगा, माइनस ऑफ आई टू से, तो ये फिर मेरा पैरामीटर कौन सा बन जाएगा, ए बी सी डी पैरामीटर बन जाएगा। तो अगर इक्वेशन यहाँ से लिखूंगा मैं तो इसको ये लिख सकता हूँ मैं इस इक्वेशन से वी वन आई वन, ये बटा नहीं है, V one I one equal to ये हमारे parameter A B C D, और ये मेरे हो गए V two minus I two, हो गए कि नहीं हो गए। तो इसको जब लिखूंगा तो मेरे पास में यही आ जाएंगे, और ये हमारे पास में transmission line parameter, transmission line parameter.
तो हमें जो network में यूज़ करने हैं वो करने होते हैं ये वाले, ठीक है। तो ए का मतलब क्या हो गया, V one upon V two, V one upon V two का मतलब क्या हो गया, V one V two same ही वोल्टेज है, तो पहले तो ये आउटपुट क्योंकि ओपन circuit आई टू हमारा जीरो, दूसरा रिवर्स है क्योंकि V two by V one तो क्या होता है गेन, अब ये V one upon V two तो क्या हो गया रिवर्स वोल्टेज गेन ए। इसी तरह से सी हमारा क्या हो गया transfer admittance I one upon I two, ये भी हमारा minus V one upon I two कैसा है हम देख चुके हैं, ये भी ट्रांसफर और I one upon I two reverse current gain. तो इनके नाम से हमें कोई लेना देना नहीं है, इसके ऊपर क्वेश्चन कैसे आएंगे ये हमें देखना है। तो ये हमने इसकी फाइनली मैट्रिक्स क्या बना दी, V one I one A B C D V two minus I two, important है ये साइन के साथ आपको याद रखनी है। और आप नॉर्मली अगर K V L K C L apply करोगे तो ये साइन की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ऑटोमेटिकली साइन वहाँ पर लग जाएगा। इसी तरह से बात करें इनवर्स ट्रांसमिशन पैरामीटर, इनवर्स में हमने क्या लगा दिया, डैश लगा दिया केवल इनवर्स डिफाइन करने के लिए, बाकी और कुछ नहीं। अब हमें क्या कर रहे हैं, जो अब तक हमने पढ़ा उसके बेसिस पे हम न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हैं। न्यूमेरिकल में हमारा ये एक डायग्राम दे रखा है जिसमें रेजिस्टेंस ये वन ओम, ये हमारा बीच में टू ओम और ये हमारा वन, ये बेसिकली टी network है जो कि आपने ट्रांसमिशन में पढ़ा होगा। टी network, ये वोल्टेज वी वन, ये वी टू, इसके अंदर ये करंट फ्लो हो रही है, इधर I one, इधर I one और इधर नाम दे देते हैं अपन आई टू। तो इसमें पूछा है कि आप जेड पैरामीटर भी फाइंड करो, वाई भी करो, एच भी करो, टी भी करो, यानी जो अभी तक हमने चारों पढ़े हैं वो चारों हमको फाइंड आउट करने हैं, है ना। तो हम बात कर रहे थे इस क्वेश्चन के अंदर, क्वेश्चन के अंदर हमने I one I to वगैरह ये सब डिफाइन है, तो हम जेड पैरामीटर को एक बार भूल जाओ। वैसे अगर टी देर का हो network तो जेड पैरामीटर इजी होता है फाइंड करने में, और अगर पाई देर का हो यानी इस तरह से, तो फिर हमें वाई पैरामीटर फाइंड करने में इजीली होती है क्योंकि के सी एल लग जाता है वहाँ पे इजीली। तो यहाँ पे अगर हम फाइंड आउट करें जेड पैरामीटर को, इसमें एक क्या कर देते हैं हम के वी एल लगा देते हैं, एक हम इसके अंदर क्या कर देते हैं के वी एल। तो वी वन बराबर क्या हो जाएगा one into I one plus two into I one plus I two. तो यहाँ से मुझे क्या मिल जाएगा three I one plus two I two, और इसके अंदर जब मैं के वी एल लगाऊंगा तो वी टू बराबर one dot I two plus two into I one plus I two, तो two I one plus three I two. तो यहाँ से मुझे जेड पैरामीटर की इक्वेशन मिल जाएगी, मैट्रिक्स मिल जाएगी, यानी जेड वन वन तो हो गया मेरा थ्री, जेड वन टू हो गया मेरा, जेड वन टू हो गया मेरा टू, जेड टू वन हो गया टू, और जेड हमारा टू टू हो गया थ्री। वाई पैरामीटर्स क्या होती है, जेड की इनवर्स, जेड इनवर्स। और किसी का भी इनवर्स निकालना हो, वाई का इनवर्स निकालना हो जेड, तो जेड इनवर्स क्या होता है, एक तो वन अपॉन ये जैसे मान लो कि ए बी सी डी अगर मैट्रिक्स है और मुझे फाइंड आउट करना है इसका इनवर्स, तो ये क्या होगी one upon A D minus B C. ये तो अब एक मिनट छोटा छोटा लिखता हूँ ताकि ये पेज खत्म ना हो।
ये हमारा रिजल्ट में क्या आएगा, one upon A D minus B C inverse. A और डी को इंटरचेंज कर देते हैं, डी और, और माइनस बी को साइन कर देते हैं, माइनस बी माइनस सी, ये हमारा हो गया इनवर्स। तो यहाँ पे निकालेंगे तो three into three nine minus four one upon five, three को थ्री से इंटरचेंज करेंगे ये का ये, और टू का हमने साइन चेंज कर दिया माइनस टू माइनस टू, तो ये मुझे क्या मिल गई वाई मैट्रिक्स। तो यहाँ पे हमने इस क्वेश्चन में दो तो हमने फाइंड कर लिए जेड और वाई। अब फाइंड करना हमें एच और टी। एच और टी में दोनों में क्या है, वी वन और आई वन के अंदर रिलेशन है, V one I one V two I two, है ना, सीधा सीधा। तो हमारे वोल्टेज के इक्वेशन में पता है वी वन की ये है, वी टू की ये है। एच पैरामीटर में हमें रिजल्ट किस में फाइंड आउट करना करता है, वी वन और आई टू में। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, आई टू की वैल्यू जो उठा के पुट कर दूंगा इसमें, तो मुझे रिजल्ट मिल जाएगा आई वन और किसके अंदर मिलेगा मुझे आई वन के अंदर सारा रिजल्ट आ जाएगा। ये आई टू की वैल्यू हो गई वी टू के फॉर्म में। तो ये वी वन को जब हमने रखा यहाँ आई टू की वैल्यू, तो मेरे पास में रिजल्ट में क्या आ गया ये, और वी टू ऑलरेडी मेरे पास में है या आई टू ऑलरेडी मेरे पास में है, तो ये मुझे मिल गया वी वन और आई टू। तो यहाँ से मैंने इक्वेशन लिख दी एच पैरामीटर की। In same way transmission parameter की इक्वेशन लिखनी है। ट्रांसमिशन में क्या है, वी वन और आई वन की फॉर्म में, तो वी वन की इक्वेशन तो मेरे पास ऑलरेडी है, लेकिन उसके अंदर मेरे पास में वी वन के अंदर क्या है, आई वन और आई टू दोनों है, जबकि मुझे रिजल्ट किसमें चाहिए, वी टू और आई टू। तो मैं वहाँ आई वन की जो इक्वेशन है वहाँ पे आई वन को क्या रिप्लेस कर दूंगा इस इस वो से क्या कहते हैं इक्वेशन से, तो मुझे रिजल्ट में क्या मिल जाएगा वी वन और आई वन के अंदर। तो बेसिकली आपको अगर एक पैरामीटर फाइंड आउट हो जाता है तो आप दूसरा पैरामीटर इजीली फाइंड आउट कर सकते हो। इस क्वेश्चन से जो घूम फिर के आपको बताने का तात्पर्य था, मेरा ये कभी वो टारगेट नहीं है कि मैं ये न्यूमेरिकल आपको सोल्व करूँगा, ये न्यूमेरिकल कैसे सोल्व हुआ मेरा टारगेट है केवल आपको ये एक्सप्लेन करना। ये डेटा माइनस इसमें कोई गलती हो प्लस हो, इससे कोई लेना देना नहीं। अब यहाँ पे अंडरस्टैंड वाली ये समझने वाली चीज़ है एबीसीडी पैरामीटर में यहाँ पे इक्वेशन में क्या आया, आई वन में आया V two by two minus three by two और यहाँ है माइनस फाइव बाई टू, तो ये माइनस आई टू का है। यहाँ पे इस एक्शन में जब आप सॉल्व करोगे देखोगे यहाँ पे क्या आएगा माइनस आई टू, तब ये एबीसीडी हमारे पैरामीटर क्या होंगे पॉजिटिव। ठीक है, इसी तरह से एक क्वेश्चन आपके सामने ये है, हमने कोई भी network लिया उसमें हमने क्या कर दिया चार ओम का रेजिस्टेंस, तो हमारे पैरामीटर क्या है वो चेंज हो जाएंगे। तो वो कैसे चेंज हो जाएंगे अब हम ये देख, तो हमारे फोर ओम से हमारे पैरामीटर कैसे चेंज होते हैं ये हम देख लें। ठीक है, तो हमने फोर ओम के लिए क्या करा, अभी यहाँ पे हम इसमें बेसिकली क्या करेंगे वही हम के वी एल और के सी एल लगाएंगे। ये हमें वाई पैरामीटर ऑलरेडी देख चुके देख चुके हैं, हमें नए वाई पैरामीटर इसकी वजह से फाइंड आउट करने। तो जो I डैश मान लेते हैं भाई करंट है, क्योंकि आई वन तो हमारी network में जा रही है, इधर आई टू जा रही है, तो इधर सपोज कर लिया कोई करंट आई फ्लो हो रही है, या I डैश वोल्टेज मान लिया, या वी डैश मान लिया, या वी टू डैश मान लिया, या network अक्रॉस वी टू तो था ही। तो यहाँ से हम कह सकते हैं भाई ये वी टू और वी टू डैश हमारे दोनों क्या है इक्वल। इसी तरह से वी वन डैश और वी वन भी क्या है इक्वल। तो यहाँ से एक इक्वेशन तो ये मिल जाएगी V one minus V two, यहाँ पे V one minus V two divide by four equal to I.
एक इक्वेशन मुझे ये मिल जाएगी, यानी आई बराबर क्या मिल जाएगा, V one minus V two divide by four मिल जाएगा। और आई डैश वैल्यू क्या हो जाएगी, आई वन प्लस आई, और आई टू डैश बराबर क्या हो जाएगा, आई टू प्लस आई, यही होगा। मेरे पास में कितने इक्वेशन आ गए, वन टू और थ्री। आई वन की जो वैल्यू है वो मुझे यहाँ से मिल जाएगी, आई वन की वैल्यू जो वी वन ऑलरेडी दे रखी है, ये इक्वेशन। जब मैं इन तीनों इक्वेशन को सॉल्व करूँगा तो मुझे रिजल्टेंट मिल जाएगा। जैसे एग्जांपल में आई वन ये मुझे दे रखा है, ठीक है, ये अपन ने देख लिया वी वन डैश बराबर वी, वी टू डैश बराबर वी, आई की इक्वेशन हमने फाइंड आउट कर ही ली, आई डे वन डैश बराबर ये, आई टू डैश बराबर ये। अच्छा सॉरी, यहाँ पे माइनस आई, क्योंकि करंट की डायरेक्शन क्या है इसमें घुस रही है, यहाँ पे आई उधर वाली जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आई वन डैश में आई वन की वैल्यू मैंने रख दी इक्वेशन से, और आई की वैल्यू मैंने रख दी जो मेरे को गिवन है, V one minus V two by four, ये मैंने निकाल लिया तो मुझे आई वन डैश मिल गया। इसी तरह से मुझे सेम आई टू डैश मिल गया। रिजल्ट में इनको रखूँगा तो मुझे ओवरऑल वाई पैरामीटर मिल गए। तो अगर आपको के वी एल आता है तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम में पूछा जाता है, वो पूछा जाता है सिमेट्रिसिटी से, रेसिप्रोसिटी से। तो ये हम देखते हैं पहले होता है क्या है, फिर हमको उनको याद हमें एक मिनट में हो जाएगी, याद करने में हमें इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो सिमेट्रिसिटी के अंदर हम क्या करते हैं कि जो हमारी करंट है, है ना, जैसे ये V one upon I one, यानी हमारा input driving point input impedance और ड्राइविंग पॉइंट आउटपुट इम्पीडेंस। तो एक बार हमने आई वन को जीरो, आई टू को जीरो कर दिया और एक बार हमने आई वन को जीरो कर दिया ओपन circuit. इसमें हमें जो रिजल्ट मिलता है वो दोनों हमारा क्या होना चाहिए, सिमिलर होना चाहिए। अगर वो सिमिलर है उसको हम क्या बोलते हैं, सिमेट्रिसिटी। यानी V one upon I one यानी input driving point impedance equal to output driving point impedance equal, उसको हमने क्या बोल दिया, सिमेट्रिसिटी। यहाँ हमने बात करी ओपन circuit की। इसी तरीके से अगर हाँ y बराबर जेड इनवर्स ये तो देख लिया, ये हमने फॉर्मूला ड्राइव करके भी देख लिया, Z one upon Z two two, ये A B C D parameter के केस में वहाँ पे हमने इनवर्स जब किया था तो इनवर्स में यही होता है कि इनवर्स इसका निकालेंगे क्या हो जाएगा, Z one one into Z two two का multiplication minus Z one two into Z two one, तो ये दोनों इंटरचेंज हो जाएंगे, ये हो गए इंटरचेंज और इनके आगे माइनस का साइन लग जाएगा। अब हम बात करते हैं रेसिप्रोसिटी। रेसिप्रोसिटी का आंसर ये है Y one two equal to Y two one. अब अगर हमें इसे वेरीफाई करना हो जेड इनवर्स के फॉर्म में तो वाई वन टू को हम Z one two upon modulus of Z लिखेंगे, ये क्या है, मॉड ऑफ जेड। इसी तरह से वाई टू वन को क्या लिखेंगे यहाँ, यहाँ से वाई टू वन को minus Z two one upon Z, तो ये हमारा रेसिप्रोसिटी के केस में जेड पैरामीटर के लिए Z one two equal to Z two one और हमारे इसके वाई पैरामीटर के केस में Y one two equal to Y two one. और इसमें हम क्या करते थे, वोल्टेज को शॉर्ट करके निकाल लेते हैं फॉर सिमेट्रिसिटी।
और सेम जैसे जेड पैरामीटर में सिमेट्री के लिए Z one one equal to Z two, इसमें सिमेट्री से Y one one equal to Y two two. तो इस तरह से हम क्या करते हैं, सारे उसके अंदर देख लेते हैं। ये रेसिप्रोसिटी कैसे ट्राई करी है कि भाई एक बार वी टू को जीरो कर दिया हमने और ये एक बार हमने क्या कर दिया, इधर वी वन को जीरो कर दिया। तो ये हमने क्यों कर दिया है भाई, एक तो हमारा V one upon I two, इसका मतलब क्या है, एडमिट वो इम्पीडेंस कौन सा, रिवर्स, और V two upon I one यानी फॉरवर्ड इम्पीडेंस, ये दोनों की वैल्यू क्या होनी चाहिए, इक्वल। तो ये क्या होता है नहीं होता है इसे हमें ज़्यादा मतलब नहीं, बस आपको कंडीशन याद रखनी है। अब ये हम देख लेते हैं हमने सबके सिमेट्रिक और कि अगर जेड पैरामीटर हमारा सिमेट्रिक है तो क्या हो जाएगा, Z one one equal to Z two, और रेसिप्रोकल है तो Z one two equal to Z two one. इसी तरीके से अगर हमारा वाई पैरामीटर अगर सिमेट्रिक है तो Y one one equal to Y two two same, और जेड, और अगर रेसिप्रोकल है तो Y one two equal to Y two one. इसी तरह से अगर हमारा एच पैरामीटर सिमेट्रिक है तो ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन ये ऊपर वाले नहीं पूछे जाते, ये दोनों पूछे जाते हैं। अगर वाई पैरामीटर अगर मेरा सिमेट्रिक है तो modulus of H, modulus of H का मतलब क्या होता है, H one one, H one two, H two one, H two two, इसका मॉड्यूलस क्या होगा, H one one, H two two minus H one two, H two one की जो वैल्यू है वो कितनी होनी चाहिए, मॉड्यूलस क्या होना चाहिए, वन, ठीक है। और अगर ये रेसिप्रोकल है तो H one two equal to minus of H two one, important very very. और ए बी सी डी पैरामीटर में ए बराबर डी और A D minus B C बराबर वन, ये दोनों रेसिप्रोकल के लिए A D minus B C बराबर वन और सिमेट्रिक के लिए ए बराबर डी होना चाहिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोनों फॉर्मूले, एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं यहाँ से, ठीक है। एक ये इस तरह का कई बार एग्जाम में या आपके एग्जाम में तो मुझे उम्मीद नहीं लगती गेट वगैरह में या एन के एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि लेटेस्ट network, तो लेटेस्ट network का डिज़ाइन होता है, ये जेड ए, ये जेड डी, ये जेड बी, ये क्रॉस नहीं कर रहे होते हैं, यानी एक तरह से फीडबैक में लगे होते हैं वापस, आप ये मान लो ये जेड सी। अगर इस तरह से कंडीशन है, अगर क्वेश्चन में आपको जेड ए जेड डी के बराबर दे रखा है, जेड बी जेड सी के बराबर दे रखा है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, सिमेट्रिकल लेटेस्ट network. और एग्जाम में यही आएगा, अनसिमेट्रिकल आपसे कभी भी नहीं पूछा जाएगा, चाहे कुछ ही मान लो आप। तो सिमेट्रिकल लेटेस्ट network को अगर आपको जेड ए को जेड टू टू को जेड ए और जेड बी की फॉर्म में निकालना हो तो ये आप याद ही रखिएगा, क्योंकि एग्जाम में भी आपको याद ही रखना पड़ेगा, डेरिवेशन नहीं कर पाएंगे वहाँ पे। तो Z one one equal to Z two two symmetry के लिए कंडीशन होती है, तो वो वैल्यू क्या होगी हमारे Z A plus Z B by two, क्या होता है दोनों Z A plus Z B by two, और Z one two equal to Z two one होता है और उसकी वैल्यू हो जाती है Z B minus Z A by two. तो ये लेटेस्ट network का एक स्पेशल केस होता है। और यहाँ से आप अगर जेड बी निकालना चाहो या जेड ए निकालना चाहो तो दो इक्वेशन है, दो रिजल्ट है आपके सामने, जेड बी बराबर Z one one plus Z one two, Z A बराबर Z one one minus Z two, ये तो इससे ही ड्राइव होके आया है। तो आपको याद रखने की चीज़ है ये वाली, जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन सीधा सीधा पूछ लिया जाता है।
और ये भी याद रखो तो कोई नुकसान तो है नहीं कि भाई जेड ए की वैल्यू क्या हो और जेड बी की वैल्यू क्या हो, ठीक है। तो ये डाई जो अपनी टेबल है बहुत ज़्यादा ज़रूरत की है, इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो ये अब हमारे सामने से एक है टी network, ये इस पर हम क्वेश्चन कर चुके हैं, जहाँ पे हमने यहाँ पे तो लिया था वन ओम रजिस्टर, यहाँ लिया था हमने टू ओम रजिस्टर, यहाँ लिया था हमने वन ओम रजिस्टर, और हमने उसमें जेड बी पैरामीटर किए थे, वाई बी किए थे, टी बी किए थे, हमने ये कौन से एच बी फाइंड आउट किए थे, न्यूमेरिकल हम सॉल्व कर चुके। तो इसे में अगर हम रखें इसी ये जो हमारा टी पैरामीटर के अंदर जेड वन वन क्या होता है, जेड वन टू क्या होता है, तो जेड वन वन होता है हमारा Z A plus Z B, क्योंकि जेड वन वन में क्या होता है आई टू बराबर जीरो, ये जीरो कर दो तो ये हमारी जो करंट है आई वन इधर से फ्लो होगी, तो V one upon I one क्या होगा हमारा Z A plus Z B, पूरा network ये। सेम जब लास्ट में डी क्या होगा Z two two Z C plus Z B, और बीच में जब भी हम फाइंड आउट करेंगे कि भाई आई वन जीरो या आई टू जीरो हमारा, और तो हम बीच में से करंट केवल एक में फ्लो होगी जेड बी, यानी Z two one equal to Z one two equal to क्या जाएगा जेड बी, ठीक है। ये निकाल रखा हमने सबका सब। तो यहाँ से हमें फाइनली टी network में ये भी हमें इंपॉर्टेंट है, अगर याद रखना हो तो रखो, वरना आप डायरेक्टली उससे कर सकते हो कि भाई जेड वन वन की वैल्यू कितनी आई, Z A plus Z B, Z two two की कितनी आई, Z C plus Z B, और जेड वन टू की कितनी आई और equal to Z two one Z B. और इसी तरीके से आप इनका इन्वर्स निकाल सकते हो भाई Z A Z B Z C. तो ज़्यादातर एग्जाम में ये पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। अगर आपको ये आते हैं तो आप वहाँ पे भी न्यूमेरिकल सॉल्व करके ये निकाल पाओगे, तो इसलिए इनको स्पेशली याद करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं। ये मैंने आपको कहा था वाई यानी पाई network, पाई network किसके केस में था, इसको आप कैसे से इजीली सॉल्व कर सकते हो आप। तो वहाँ पे भी जैसे हमने जेड वन वन निकाला Z A plus Z B, तो ये हमारा वाई वन वन क्या है, Y A plus Y B. वहाँ Y two Z two two निकाला था Z C plus Z B, यहाँ पे हमारा क्या हो गया Y C plus Y Y B. बस वहाँ पर यहाँ पे इतना सा वेरिएशन है। वहाँ Z one two equal to Z two one equal to Z B था, या माइनस ऑफ वाई बी है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो जेड बराबर वाई इनवर्स या वाई बराबर जेड इनवर्स, ये तो हमने देख ही लिया। अब आते हैं हम इनके इंटरकनेक्शन के कि भाई two port network जो है अगर हमारा इंटरकनेक्टेड हो तो क्या होता है। two port network में अगर कैस्केडेड कनेक्शन आपको दे दिया जाए, एग्जाम के अंदर नाम दे दिया जाएगा कैस्केडेड कनेक्शन। कैस्केडेड कनेक्शन का क्या मतलब है कि हमारे जो ट्रांसमिशन पैरामीटर है वो हमारे कैसे कनेक्ट होंगे, इस तरह से मल्टीप्लिकेशन हो जाएगी दोनों की टेबल की, तो हमें फाइनल रिजल्ट मिल जाएगा, यानी matrix A multiply by matrix B. अगर सीरीज सीरीज है तो हमारे जो जेड पैरामीटर है उन मैट्रिक्स के उन दोनों को ऐड कर देना है, पैरेलल है तो वाई पैरामीटर को ऐड कर देना है, ठीक है। कलर चेंज कर लेता हूँ, इसमें दिख नहीं रहा।
सीरीज है तो ये पूछ लिया जाता है, बाकी और कोई नहीं पूछेगा। सीरीज और पैरेलल के अंदर सीरीज है तो जेड पैरामीटर एट और पैरेलल है तो Y parameter eight. Series parallel है तो एच पैरामीटर, पैरेलल सीरीज है तो जी पैरामीटर, और कैस्केडेड कनेक्शन है तो ये हमारे क्या करते हैं ट्रांसमिशन पैरामीटर वो मल्टीप्लिकेशन हो जाते हैं। और हम इसको जब देखेंगे आराम से पावर सिस्टम के अंदर हम बहुत मल्टीप्लाई करेंगे ऐसी मैट्रिक्स को, क्योंकि वहाँ पर हमारे जो लंबा वो बहुत तरह के network आते हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड network, लंब network, ये टी टाइप network, पाई network. जब हम इनको network को एक्सटेंड करते हैं तो हमें फाइनल रिजल्ट के लिए काम करना पड़ता है, ठीक है। तो ये कैस्केडेड कनेक्शन को हम डिटेल में वहाँ और पढ़ेंगे। तो आज अभी हमने जो ये पढ़ा है उसको क्या बोलते हैं, हमने क्या पढ़ा आज हमने, two port network. तो two port network हमारा इसी के साथ टॉपिक खत्म होता है। इसके जो न्यूमेरिकल है वो हम करेंगे आपके, मैं अगले लेक्चर के अंदर आपका जो प्रीवियस ईयर के पेपर हैं वो इसमें इंक्लूड करेंगे, और उसके बाद हम साथ में वो स्टार्ट करेंगे हमारी network थ्योरम, जिसमें Thevenin theorem, Norton theorem, superposition theorem, reciprocal theorem, ये कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरम है। और सबसे इंपॉर्टेंट तो थेवेनिन और नॉर्टन ही होती है, और अगर थेवेनिन आती है तो नॉर्टन आती है, नॉर्टन कर सकते हो, नॉर्टन आती है तो थेवेनिन से क्वेश्चन कर सकते हो, जिसमें मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम में रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या होनी चाहिए, जनरली एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो two port network में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं जनरली वो एक तो हमारे इससे सिमेट्रिक कंडीशन से, रेसिप्रोसिटी कंडीशन से पूछा जाता है, ज़्यादातर केस में यही क्वेश्चन यहीं से आ जाता है, ठीक है। या बाकी हमारा स्टैंडर्ड जितने ये क्लासिफिकेशन है एच वी, इनके जो डेरिवेशन है यानी इक्वेशन है, वी वन के इक्वेशन, आई वन की इक्वेशन या वी टू आई टू अलग अलग पैरामीटर में यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो इससे ज़्यादा कैसे ज़रूरत पड़ती नहीं है ना। फिर भी अगर कोई न्यूमेरिकल ऐसा आ गया तो देखेंगे, बाकी मुझे नहीं लगता कि उसकी रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो आज के लिए इतना काफ़ी। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के अंदर सुपरपोजिशन और थ्योरम के साथ। Thank you. और आपको अगर ये कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। ओके।